नमस्कार किसान भाइयों, Kisan Village यूट्यूब चैनल में आप सभी किसान भाइयों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं गोभी की खेती में आप अच्छे उत्पादन और अच्छे लाभ के लिए डायमंड बैक मोथ, इल्ली, सुंडी और लट का नियंत्रण कैसे करेंगे और किस तरीके से आप इनका नियंत्रण करके आप अच्छा उत्पादन और अच्छा लाभ ले सकते हैं। ये कीट गोभी और पत्ता गोभी की फसल को पूरी तरह बर्बाद कर सकता है। अगर आप इसका समय पर नियंत्रण नहीं करेंगे तो आपकी पूरी फसल इस कीट के कारण बर्बाद हो सकती है। कई बार देखा गया है कि यह कीट हमारी फसल की पत्तियों को खा करके उन्हें नुकसान पहुंचाता है और हमारे उत्पादन को पूरी तरह प्रभावित कर सकता है। तो इसके लिए आप समय पर इसका नियंत्रण कर दें। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि यह हमारी फसल के आज से या सात से आठ दिन पहले यह कंडीशन थी और हमने जब इसका दवाई का स्प्रे किया है तो हमें इस इस दवाई का अपना फसल पर बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिला है। तो इसलिए मैं आपको ये जानकारी लेकर आया हूँ कि आप भी अपनी फसल में इस कीट से नियंत्रण कैसे करेंगे। इस वीडियो में आपको सभी तरह की दवाइयों की जानकारी मिलेगी, कौन सी दवा का स्प्रे फसल की किस अवस्था में करना है, इसमें आपको दवा की मात्रा की जानकारी मिलेगी, इसमें आपको दवा की कीमत की जानकारी भी मिलेगी और इस दवा का उपयोग आप और कौन-कौन सी फसल में कर सकते हैं इसकी भी जानकारी हम आपको यहाँ पे देंगे। समय पहले हमारी फसल पर डायमंड बैक मोथ और इल्ली का इतना अधिक प्रभाव हो गया था कि हमारी फसल पूरी तरह ख़राब होने के कगार पर थी, पर जैसे ही हमने इस दवा का स्प्रे अपनी फसल पर किया है तो इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट हमें मिला है। इसके लिए हम आपके लिए ये जानकारी लेकर आए हैं। अभी हमारी फसल पर नब्बे प्रतिशत कीटों का नियंत्रण हो चुका है और कुछ मात्रा में जो कीट है उसके लिए अब हम एक से दो दिन में इसके ऊपर वापस स्प्रे करेंगे। अभी हमें स्प्रे किए हुए पाँच से छः दिन हो गए हैं और दो दिन के अंदर अंदर हम दोबारा इसमें स्प्रे कर देंगे, जिसके बाद में इस फसल में हमें किसी भी तरह की दवाई की स्प्रे करने की आवश्यकता नहीं होगी। इस वीडियो में देख सकते हैं कि आप हमारे कुछ समय पहले जो फसल की स्थिति थी वो कैसी थी और अभी हमारी जो फसल है वो पूरी तरह स्वस्थ है। कीट के अधिक प्रभाव के कारण मुझे लग रहा था कि यह फसल पूरी तरह ख़राब हो सकती है, पर जैसे ही मैंने फॉर्चूनर कीटनाशक का और यूपीएल के उलाला कीटनाशक का स्प्रे अपनी फसल पर किया है तो मुझे बहुत ही अच्छा रिजल्ट इन दोनों का अपनी फसल पर देखने को मिला है। गोभी की फसल के लिए फॉर्चूनर एक बहुत ही अच्छी दवा है। फॉर्चूनर कीटनाशक के अंदर Emamectin Benzoate पाँच प्रतिशत एस जी फॉर्म में मौजूद होता है, जो गोभी और पत्ता गोभी की फसल के लिए बहुत ही लाभकारी है। जो हमारी गोभी और पत्ता गोभी की फसल में डायमंड बैक मोथ और इल्ली का पूरी तरह सफाया कर देता है। दूसरी दवा हमने इसमें यूपीएल के उलाला कीटनाशक का स्प्रे इसमें किया है। हमने फॉर्चूनर और यूपीएल के उलाला का दोनों का मिक्सर तैयार करके इस अपनी फसल में एक साथ इसका स्प्रे किया है तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट हमें मिला है। तो इसके लिए आप भी देख सकते हैं कि आप आपके अगर आपके पास में ये दोनों मौजूद है तो आप इसका स्प्रे एक साथ कर सकते हैं। यूपीएल के उलाला में फ्लोनिकमिड पचास प्रतिशत डब्ल्यू जी फोर में मौजूद होता है, जो बहुत ही अच्छा कीटनाशक है। अगर आप फॉर्चूनर इंसेक्टिसाइड की पाँच से छः ग्राम मात्रा का प्रति टंकी में उपयोग करते हैं तो यह एक दवा ही आपकी फसल में इन कीटों का नियंत्रण कर सकती है। फॉर्चूनर ब्रांड के अलावा भी Emamectin Benzoate और भी बहुत सी कंपनियों में और बहुत से नाम से आपको बाज़ार में मिल जाएगी।
इन सभी का आप अपनी गोभी की फसल में उपयोग करके बहुत अच्छा लाभ ले सकते हैं। ये दवा हल्की नमकीन की तरह आती है, इसका उपयोग बहुत ही अच्छा रहता है। इस दवा का उपयोग आप कभी भी ऐसी अवस्था में नहीं करें जब आपने फसल को पानी दिया है या फिर फसल पर ओस अधिक है, तो उस अवस्था में आप इस दवा का उपयोग नहीं करें। इस दवा का उपयोग जब भी आप करें तो सर्दी के समय में दिन में तीन से चार बजे के लगभग में करें, जिस टाइम पे पौधा थोड़ा सा नाजुक होता है और ओस की मात्रा पौधे पर बहुत ही कम होती है। अगर आप इस समय स्प्रे करेंगे तो आपको इस दवा का अच्छा रिजल्ट मिलेगा। Emamectin Benzoate का पाँच प्रतिशत मात्रा का का मूल्य आपको तीन सौ से चार सौ रुपये के लगभग में मिलेगा। इसे आप अपने नज़दीकी मार्केट में से ख़रीद सकते हैं। अगर ये आपको अपने नज़दीकी मार्केट में नहीं मिलता है तो आप इसे वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जा कर के भी इसे ऑनलाइन ख़रीद सकते हैं। अगर आपकी फसल अभी छोटी अवस्था में है तो इसमें आप नागार्जुना के प्रोपेक्स सुपर का स्प्रे भी कर सकते हैं। फसल की छोटी अवस्था में भी यह भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको देता है। यह आपको सस्ता भी पड़ता है और आप इसे कहीं से भी ख़रीद सकते हैं। ये बहुत ही आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगा। इन सभी दवाइयों का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको ये मार्केट में नहीं मिल पाती है तो, तो आप इन्हें वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा कर के भी ख़रीद सकते हैं। गोभी की खेती के लिए Emamectin Benzoate पाँच पाँच प्रतिशत वाली मात्रा बहुत ही अच्छी। आशा करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक करें और शेयर करें और हमारे Kisan Village यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।